नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। World Bank की तरफ से एक रिपोर्ट आई है जिसमें कि एक बहुत ही चिंता जाहिर की गई है World Bank की तरफ से, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि pakistan की जो पॉपुलेशन है उसमें से 40 परसेंट पॉपुलेशन यानी कि लगभग 95 मिलियन पाकिस्तानी जो हैं वो अंडर poverty है। क्या है पूरी न्यूज़, पूरी डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, वीडियो में लास्ट तक बनी रहेगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इस न्यूज़ के बारे में। आप देख सकते हैं यहाँ पे इंडिया टुडे ने अपने न्यूज़ में इसको छापते हुए लिखा है, 95 million Pakistan is in poverty, urgent reform needed for stability, World Bank. तो World Bank ने इस पर चिंता जाहिर की है। जैसा कि आप सभी को पता है, pakistan पिछले कुछ दिनों से इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा बुरी स्थिति में जा रहा है धीरे धीरे। जैसे कि हमने अभी देखा भी फॉरेक्स रिजर्व किस तरीके से pakistan का काफ़ी कम हो गया है। उसके बाद हमने वहाँ पे देखा किस तरीके से वहाँ पे कुछ नेचुरल कैलामिटीज़ जैसे कि फ्लड्स वगैरह की वजह से भी pakistan की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होती जा रही है। साथ ही साथ वहाँ पे इन्फ्लेशन रेट जो है वो अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। और इसी के साथ साथ ये उसका एक रिज़ल्ट कह सकते हैं कि pakistan की लगभग 40 परसेंट पॉपुलेशन जो है वो अंडर अंडर poverty चली गई है। चलिए डिटेल में बात करते हैं इस न्यूज़ के बारे में। देखिए इस न्यूज़ में ये क्या रखा है कि World Bank ना हर साल अपनी एक जो रिपोर्ट है वो जारी करती है। तो इस बार उन्होंने pakistan को लेकर एक रिपोर्ट जारी की है जिसमें कि उन्होंने ये कहा कि pakistan में जो poverty है वो लगभग अपने 39.4 परसेंट पर आ चुकी है पिछले फिस्कल ईयर के मुकाबले। और इसकी वजह से 12.5 मिलियन मोर पीपल जो कि पहले कम थे लेकिन 12.5 मिलियन मोर पीपल जो है वो अब इस पुअर इकोनॉमिक कंडीशन में धीरे धीरे फंसते जा रहे हैं। वहीं बात करें हम pakistan की, तो pakistan में जो poverty है वो एक साल में ही 34.2 परसेंट से 39.4 परसेंट हो गया है। तो पिछले एक साल में सिचुएशन वहाँ पे और ज़्यादा ख़राब हो गई है। ठीक है, तो अब वहाँ पे जनरली क्या है कि वहाँ पे जो World Bank ने अपनी रिपोर्ट जारी की है उसमें उन्होंने ये कहा है कि 12.5 million more people falling below the poverty line of the 3.65 dollar per day income level. तो पर डे इनकम लेवल इससे भी कम है वहाँ पे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा वहाँ की सिचुएशन ख़राब होती जा रही है। पाकिस्तानी की जो आम जनता है वो वैसे भी वहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी अक्सर बनी रहती है, लेकिन अब धीरे धीरे वहाँ पे हमें जो pakistan की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उस पर भी आ, हम देख रहे हैं कि किस तरीके से वो डाउन होती जा रही है। देखिए होता क्या है कि जब कोई देश धीरे धीरे इकोनॉमिक डाउनवर्ड्स की तरफ जाता है तो उससे सिर्फ एक देश वो अकेला प्रभावित नहीं होता, लेकिन उसकी वजह से बाकी कंट्रीज़ भी जो उसके पड़ोसी दो देश होते हैं खासकर उनको पर भी इसका इफेक्ट पड़ता है। जैसे कि हम बात करें पिछले इससे पहले वाले इंसिडेंट में जहाँ पे श्रीलंका में हमने ये सारी चीज़ें देखने की हमने देखने को मिला कि किस तरीके से जो श्रीलंका है वो बैंकरप्ट हो गया था। लेकिन अब सिचुएशन धीरे धीरे pakistan की भी वैसी बनती जा रही है, ठीक है। तो ये भारत सरकार भी इस पर नज़र बनाए रखी है कि कैसे सिचुएशन वहाँ पे वर्स होती जा रही है और हमें अपने हितों को ध्यान में रखते हुए कि इसका हम पर कम से कम इम्पैक्ट पड़े, ठीक है। देखिए, हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं World Bank के बारे में। अगर हम बात करें World Bank की, तो जो World Bank है ये एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जो कि मेनली लोन या ग्रांट्स वगैरह प्रोवाइड करता है ऐसी कंट्रीज़ को जो किस तरह की इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजर रही हैं, खासकर लो या मिडिल इनकम कंट्रीज़ वाली जो कंट्रीज़ जो होती हैं, ठीक है। ये जो स्टेबल ये 1944 में इसकी स्थापना हुई थी, जब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आया था आईएमएफ, उसी के साथ इसकी स्थापना भी हुई थी। और जनरली एक ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस आपने सुना होगा, उसी कॉन्फ्रेंस में इसकी स्थापना हुई थी। बात करें हम World Bank की, तो इसमें देखिए इसके अंदर कई सारे और इनके आप कह सकते हैं कि ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे कि I B R D, the International Bank for Reconstruction and Development, I D A, International Development Association, ये सारे इन्हीं के आप कह सकते हैं कि ऑर्गन्स हैं। और इसमें क्या है कि मेंबर्स अगर हम बात करें World Bank की, तो इसमें जो आई बी आर डी है इसके 189 मेंबर्स हैं। वहीं हम बात करें आई डी ए की तो उसके 174 मेंबर्स हैं। और each member state of I B R D should also be a member of the I M F and only members of I B R D are allowed to join other institution within the bank. तो अगर कोई आई बी आर डी का मेंबर बनता है तो उसके लिए उसको आई बी एम एफ का मेंबर होना पड़ेगा, और अगर वो एक बार I am F का मेंबर हो गया तो फिर आई बी आर डी भी ज्वाइन कर सकता है, और आई बी आर डी ज्वाइन करने के बाद ही वो किसी और इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन कर सकता है। जैसे हमने देखा ना ये I D A International Development Association, इनको ज्वाइन कर सकता है। अब देखिए वो World Bank की बात करें तो वहाँ पे कैसे काम होता है। मान लीजिए अगर कोई लोन देना है किसी देश को तो वो कैसे डिसाइड होगा, तो वहाँ पे जनरली वोटिंग से काम होता है। मतलब कोई भी अगर मान लीजिए प्रपोजल आ रहा है तो उस पर वोटिंग होती है। अब वोटिंग कैसे मिलती है किसी को, वोटिंग राइट्स कैसे मिलते हैं? किसी की वोटिंग राइट्स उनकी जो उनका जो कंट्रीब्यूशन होता है उसके हिसाब से मिलता है, या पूरे वर्ल्ड लेवल पे उनकी जो रुपए की वैल्यू होती है उसके हिसाब से भी मिलता है। तो हम बात करें इसमें सबसे ज़्यादा वोटिंग राइट्स मिला है यूएस को 15.85%, जापान को 6.84%, चाइना तीसरे नंबर पे है 4.42%, जर्मनी 4%, यूके 3.75%, फिर फ्रांस 3.75% और फिर इंडिया आता है two point nine seven one, two point nine one percent पे। तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि इंडिया सेवन्थ पोजीशन पे है वोटिंग राइट्स में। और फिर इंडिया से नीचे रशिया है 2.77% और फिर Saudi Arabia 2.77 same, and then Italy 2.64%। तो ये टॉप टेन कंट्रीज़ हैं जिनके वोटिंग राइट्स World Bank में है। तो भारत का जैसे जितना ज़्यादा वोटिंग राइट्स होगा उतनी ज़्यादा भारत का दबदबा World Bank में देखने को मिलेगा। हालांकि ये जो World Bank है इन पर अक्सर आरोप लगता रहा है, क्योंकि जब से ये बने हैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा में बहुत ही कम रिफॉर्म्स देखने को मिले हैं, चाहे वो यूनाइटेड नेशन हो चाहे World Bank हो, इनमें हमें बहुत ज़्यादा कम रिफॉर्म देखने को मिले हैं। वही हम बात करें इंडिया, आज के समय में इंडिया जो है फिफ्थ लार्जेस्ट इकॉनमी है और उसके हिसाब से जो रुपए की वैल्यू है वो धीरे धीरे स्ट्रॉन्ग होती जा रही है। तो उसके हिसाब से World Bank में भी क्या है कि इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है कुछ, लेकिन देखते हैं वो कब तक होता है। फ़िलहाल भारत की जो वोटिंग राइट्स है वो two point nine one percent है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। मिलेंगे अगली वीडियो में दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, नमस्कार।